हेलो दोस्तों, मैं हूं इमरान और आपका हमारे Learning Juction पे बहुत बहुत स्वागत है। आज का जो वीडियो है वो यूट्यूबर के लिए खास तौर से है। बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर हैं जिनका adsense का जो पिन होता है वेरीफाई के लिए, एड्रेस वेरिफिकेशन के लिए, वो नहीं आ पाता है। तो वो उस कंडीशन में क्या करेंगे, कैसे अपने adsense account को वेरीफाई करेंगे, हम इस वीडियो में सीखेंगे। तो हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि अगर आपके पास adsense का पिन यानी गूगल की तरफ से आपके एड्रेस पर पिन नहीं आया है तो आप किस तरह आप अपने डॉक्यूमेंट्स के थ्रू वेरीफाई कर सकेंगे अपने adsense account को। तो चलिए हम देखते हैं कि इस वीडियो में किस तरह से हम अपने adsense account को वेरीफाई कर सकेंगे। अगर आपके पास अगर बाई पोस्ट पिन नहीं आया है adsense को वेरीफाई करने का पिन जो कि गूगल की तरफ से आता है, अगर नहीं आया है तो हम आज इस वीडियो में आपको ये बताएंगे कि किस तरह आप विदाउट पिन का अगर पिन नहीं आया है तो भी अपने अकाउंट को, adsense account को कैसे वेरीफाई कर पाएंगे। लेकिन मैं आपको पहले ये बता दूं कि आप, आ, तीन बार रिक्वेस्ट करेंगे पिन के लिए, उसके बाद भी अगर नहीं आता है तो आप इसे बिना पिन का भी वेरीफाई कर सकते हैं। वो कैसे करेंगे चलिए हम देख लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले अपने ब्राउजर में आपको जाना होगा और adsense के अकाउंट में लॉगिन हो जाना होगा। तो हम अभी यहाँ पर अपने ब्राउजर में आ चुके हैं और ब्राउजर में आने के बाद से adsense के अकाउंट में हम, अ, लॉगिन हो जाते हैं। तो चलिए हम अपना यहाँ पर ईमेल आईडी और पासवर्ड देकर जल्दी जल्दी लॉगिन हो जाते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि हम अपने adsense के अकाउंट में लॉगिन हो चुके हैं। तो adsense के अकाउंट में लॉगिन होने के बाद आपको करना क्या होगा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि एक नोटिफिकेशन आ रहा है, your payment are currently on hold because you have not verified your address. तो यहाँ पर एक्शन के बटन पर आपको क्लिक करना होगा। तो चलिए हम क्लिक करते हैं और एक्शन के बटन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक पेज ओपन होगा, जिस पेज में आपको बोला जाएगा कि अगर आपके पास बाई पोस्ट adsense का जो पिन है अगर गया है तो आप उस पिन को यहाँ पर डालकर वेरीफाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास ये पिन नहीं गया है तो किस तरह से वेरीफाई करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर ये यहाँ इंटर your pin देने के लिए बोल रहा है और अगर आप देख पा रहे हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर लिख के आ रहा है कि अगर आप तीन बार अगर गलत पिन दे दिए यहाँ पर और सबमिट कर दिए तो अगर गलत हो गया आपका पिन तो आपका ये जो अकाउंट है adsense का वो सस्पेंड हो जाएगा। तो अगर आपके पास पिन नहीं आया है तीन बार रिक्वेस्ट करने के बाद भी, तो आप यहाँ पर एक लिख के आ रहा है, आप पढ़ भी सकते हैं यहाँ पर, if you don't receive your PIN within four week of this date please confirm, sorry please complete this form. तो आप ये फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं।
तो अगर आपके पास भी नहीं आया है तो आप यहाँ पर क्लिक करें। तो चलिए हम यहाँ पर क्लिक करते हैं और इस फॉर्म को फिलअप करते हैं। इस फॉर्म को आ, क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ डिटेल फिलअप करना पड़ेगा। तो जैसे कि सबसे पहले आपको नेम फिलअप करना पड़ेगा। तो चलिए हम यहाँ पर अपना नाम डाल देते हैं। अपना नाम देने के बाद आपका जो ईमेल आईडी है वो यहाँ पर ऑटो डिटेक्ट कर लिया है, तो इसको यहीं पर ऐसे ही रहने देते हैं। और यहाँ पर लिख के आ रहा है योर adsense पब्लिशर आईडी, तो ये आपको कहाँ से मिलेगा, चलिए हम आपको दिखा देते हैं। इसके लिए फिर आपको adsense में आना पड़ेगा। adsense में आने के बाद आपको सेटिंग में आना पड़ेगा। adsense में आने के बाद आपको सेटिंग में आना पड़ेगा। सेटिंग में आने के बाद से आपको यहाँ पर दिख रहा होगा अकाउंट इंफॉर्मेशन, इस पर आपको क्लिक करना होगा। और अकाउंट इंफॉर्मेशन क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पर योर adsense पब्लिशर आईडी पूछ रहा है और आपको यहाँ पर पब्लिशर आईडी दिख रहा है। तो मैं इसे ब्लर कर दिया हूँ ताकि आपको दिख न सके। तो आप इस आईडी को यहाँ से कॉपी कर लेंगे। तो चलिए हम इसे कॉपी करते हैं। कॉपी करने के बाद हम यहाँ पर इस पब्लिशर आईडी को पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद आपको यहाँ से एक डॉक्यूमेंट्स को अटैच करना होगा। डॉक्यूमेंट्स में आपका जो एड्रेस adsense में आप दे रखे हैं वो एड्रेस होना चाहिए और valid documents government ID proof होना चाहिए। तो चलिए हम यहाँ से चूज फाइल पर क्लिक करते हैं और हम अपना एक डॉक्यूमेंट्स को ऐड कर देते हैं। और इसे अटैच करने के बाद आपको सिंपली सबमिट पर क्लिक कर देना होगा। तो हम यहाँ पर अभी फाइल अटैच हो चुका है, तो हम यहाँ सबमिट पर क्लिक कर देते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं कि एक मैसेज आ चुका है कि the form has been submitted to AdSense support, we will try get back to you within 24 hours if your query is about. मतलब ये जो हमारा फॉर्म था वो सबमिट हो चुका है और बताया जा रहा है कि 24 से 48 घंटे के अंदर में आपको रिस्पॉन्स दिया जाएगा। तो हम वेट कर लेते हैं 24 से 48 घंटा, उसके बाद हम देख लेंगे कि क्या हुआ है। अगर आपको अभी पिन नहीं आया है अब तक तो आप इस तरह से आप अपने adsense account को वेरीफाई कर सकते हैं। उम्मीद है कि आप अगर इस प्रॉब्लम में हैं और अगर ये प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, आपका कोड नहीं आया है, मतलब पिन नहीं आया है adsense एड्रेस वेरिफिकेशन का, तो आप इस वीडियो के थ्रू आपको मदद मिलेगी अपने adsense account को वेरीफाई करने में अपने डॉक्यूमेंट्स के थ्रू। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ आप लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, ताकि हो सकता है वो भी इस प्रॉब्लम में आ, वो प्रॉब्लम को फेस कर रहे हो। तो इस तरह के दूसरे वीडियो देखने के लिए आप हमारे Learning Juction परिवार में जुड़े रहें और देखते रहें। Thank you for watching. मिलते हैं इसी तरह के एक दूसरे वीडियो के साथ।